नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम सबसे पहले बात करेंगे एपिसोड नंबर वन में Netaji Subhash Chandra Bose से जुड़ी हुई उनकी death mystery के बारे में। जी हाँ, अक्सर जब भी कोई सीरीज़ आती है तो सबसे पहले उनकी जीवनी से शुरू किया जाता है कि कहाँ से स्कूलिंग हुई, कहाँ पे गए, कॉलेज के दिनों में उनका कैसा रहा, उसके बाद यंग एज में कैसे रहे। लेकिन यहाँ पर अगर बात की जाए तो आज के समय में सबसे ज़्यादा सुभाष चंद्र बोस से जुड़ी हुई कोई चीज़ है तो वो है उनकी death mystery. अगर आप सरकारी रिकॉर्ड में जाएंगे तो ये बताया जाता है कि 18 अगस्त 1945 को आज का जो ताइवान है वहाँ के ताइपे के एयरपोर्ट में, जिसको फार्मोसा के नाम से जानते थे, वहाँ पर Plane Crash में सुभाष चंद्र बोस की डेथ हो गई। Plane Crash होता है, सुभाष चंद्र बोस जिंदा नहीं बचते। लेकिन उसके बाद जैसे जैसे इस पर कुछ रिसर्चर्स ने रिसर्च करना शुरू किया, इसमें जो है अपने हिसाब से पता करना शुरू किया, उसमें ख़ास तौर पर दो नाम मैं ज़रूर लेना चाहूँगा जिनको एट्रीब्यूट मैं ज़रूर करना चाहूँगा, वो है अनुज धर और चंद्रचूर घोष। जी हाँ, इन दोनों ने जो है इसमें बेहतरीन काम करके, बेहतरीन रिसर्च करके दुनिया के सामने ऐसे फैक्ट्स लाए हैं जो कहीं ना कहीं ये सोचने पर ही सिर्फ मजबूर नहीं करते कि नेताजी की मौत 1945 में नहीं हुई, बल्कि इस बात की पुख्ता चीज़ें सामने रखते हैं जिससे कहीं ना कहीं ये साबित होता है कि 1945 की जो वो Plane Crash की थ्योरी है वो सही नहीं है, उसको जो है वहाँ पर प्लॉट किया गया था। अब ये कई सारे फैक्ट सामने आए हैं कि उस समय, उस महीने में अगस्त 1945 में ताइपाई में कहीं भी कोई Plane Crash हुआ ही नहीं। कई सारे सवाल इसलिए भी खड़े होते हैं, अगर उसमें Netaji Subhash Chandra Bose की डेथ हुई है, उसके बाद जापान के टोक्यो के रांकोजी मंदिर में जो अस्थियां रखी गई हैं, जिसको कहा जाता है Netaji Subhash Chandra Bose की हैं, उन अस्थियों का डीएनए टेस्ट आज तक क्यों नहीं हुआ? उस पर भी कई सारे सवाल खड़े होते हैं कि अब आखिरकार वो डीएनए टेस्टिंग होनी चाहिए, सच जो है देश के सामने आना चाहिए। हालांकि बीते कुछ समय में अगर बात की जाए, पिछले कुछ सालों में कई सारी ऐसी फाइलें हैं जिसको जो है ओपन किया गया है Netaji Subhash Chandra Bose से जुड़ी हुई। अगर 1945 के उस Plane Crash में नेताजी की मौत नहीं हुई तो सवाल ये उठता है कि आखिरकार कब हुई उनकी डेथ। इसके अलावा दो और जो है वो कड़ियाँ खुल करके सामने आती हैं। कुछ का एक कहना है, आपने सुना हुआ होगा कि Russia में, साइबेरिया में जो है उनके कैंप के अंदर उनको यातनाएं दे दे करके मार दिया गया।
लेकिन बहुत सारी रिपोर्ट्स ये भी कहती हैं कि आखिरकार Russia उस समय ऐसा क्यों करेगा, क्योंकि जो कहा जाता है कि उस समय की सरकार ने Russia से कहा, Russia ने, स्टालिन ने जो है उसमें Netaji Subhash Chandra Bose को मरवा दिया। लेकिन उस समय अगर बात की जाए, Netaji Subhash Chandra Bose जिस हिसाब से चलते थे, जो उनका माइंड सेट था, वो कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली वे से रूस के साथ मिलता जुलता था, तो रूस उनको क्यों मरवाएगा। उसके बाद जो स्टोरी सबसे बाद में सामने, जो थ्योरी सबसे बाद में सामने आई, वो है गुमनामी बाबा की। जी हाँ, गुमनामी बाबा, जिनकी डेथ 1985 में हुई है, 1945 के 40 साल बाद 1985 में। अगर 1985 तक सुभाष चंद्र बोस जिंदा थे, बहुत से लोग कहते हैं कि इतनी देर तक वो जिंदा कैसे रह सकते हैं, क्योंकि अगर देखा जाए फैक्ट्स पर तो 1897 में सुभाष चंद्र बोस का जन्म हुआ, जिस समय महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू काफ़ी एज्ड हो चुके थे, उस समय यंग थे सुभाष चंद्र बोस। बहुत जल्दी उन्होंने चीज़ें ग्रैब अप कर ली थी, बहुत जल्दी जो है उन्होंने अंग्रेज़ों को बता दिया था कि कितनी कैपेबिलिटी है सुभाष चंद्र बोस के अंदर। इसी के चलते उनको जो है नज़रबंद किया गया था और बार बार जेल भेजा गया था। बहरहाल इस समय हम बात कर रहे हैं उनकी death mystery के बारे में। Netaji Subhash Chandra Bose आर्मी बना चुके थे अपनी, उनके पीछे कई सारे देश थे। खुद जो इंग्लैंड राज कर रहा था भारत पर, वो उनके पीछे लगा हुआ था। तो इसीलिए ऐसा कहा जाता है कि वर्ल्ड वॉर टू जो है उस समय ख़त्म हो रहा था। तो ये थ्योरी एक प्लॉट की गई थी, ये दुनिया को दिखाने के लिए थ्योरी जो है प्लॉट की गई थी। वहाँ पर उस समय कोई भी प्लेन क्रैश नहीं हुआ था, तो Netaji Subhash Chandra Bose कैसे उस प्लेन क्रैश में मरेंगे? उनका जो है अंतिम संस्कार भी वहीं कर दिया गया, जिसको बताया जाता है कि ये सुभाष चंद्र बोस है, उनका अंतिम संस्कार वहीं कर दिया गया। कोई फ़ोटोज़ सामने नहीं आई पब्लिक डोमेन में, और जो फ़ोटोज़ कुछ उसकी चलती हैं जिसमें कहा जाता है कि ये प्लेन क्रैश है, वो बाद में खुलासा होता है कि वो फ़ोटोज़ तो कोई पुरानी है, वो अगस्त 1945 की फ़ोटोज़ नहीं है। 18 अगस्त तो दूर की बात है, जो डेट बताई जाती है वो तो दूर की बात है, अगस्त 1945 में वहाँ पर कोई ऐसा प्लेन क्रैश हुआ ही नहीं है। तो यहाँ पर देश का इतना बड़ा सेना नायक, जिसको कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, आज़ाद हिंद फौज का जिसने गठन किया, इंडियन नेशनल आर्मी जिसने खड़ी की, उनकी डेथ पर इस तरह से मिस्ट्री रहना। आज भी सरकारी दस्तावेज़ों में प्लेन क्रैश की बात की जाती है, हर जगह प्लेन क्रैश के बारे में कहा जाता है, लेकिन बहुत सारी रिपोर्ट्स ये भी कहती हैं कि 1985 तक सुभाष चंद्र बोस जिंदा थे उत्तर प्रदेश के Faizabad में, जिसे आज हम अयोध्या के नाम से जानते हैं। उस समय भी अयोध्या था, उसका सरकारी नाम Faizabad था। वहाँ पर गुमनामी बाबा के नाम से रह रहे थे। बहुत सारे ऐसे जो है फैक्ट सामने खुल करके आए हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें खुल करके सामने आई हैं जो ये प्रूव करती हैं कि वो गुमनामी बाबा के नाम से जो रहते थे, उसमें सुभाष चंद्र बोस से रिलेटेड आपको चीज़ें मिलेंगी, उसमें आपको बंगाली जो है आपको लैंग्वेज वाली उसमें किताबें मिलेंगी, सुभाष चंद्र बोस से जुड़ी हुई कई सारी चीज़ें उसमें मिलती हैं। तो आखिरकार गुमनामी बाबा को ये सब रखने की क्या आवश्यकता थी? तो एक बहुत बड़ी थ्योरी है एक ऐसी शख्सियत की जिसका बहुत बड़ा रोल है भारत को आज़ादी दिलाने में। अगर इंडियाज़ इंडिपेंडेंस के पीछे एक बहुत बड़ा कारण था जो खुद उस समय के अंग्रेज़ मानते थे, इंग्लैंड के ऑफिशियल्स मानते थे, वो थी इंडियन नेशनल आर्मी, आज़ाद हिंद फौज, जिसको पूरी तरह से खड़ा करना, बनाना, जुनून पैदा करना, उसके पीछे सुभाष चंद्र बोस थे। तो आखिरकार उनकी मौत कैसे हुई, इसको लेकर के ऑफिशियल कहा जा सकता है कि प्लेन क्रैश में हुई, लेकिन बहुत बड़ा एक तबका है जो मानता है कि वो प्लेन क्रैश कभी हुआ ही नहीं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि जो है साइबेरिया में उनकी डेथ हुई, और अब कुछ सर्कमस्टांशियल एविडेंसेस इस ओर इशारा करते हैं कि 1985 में Faizabad में गुमनामी बाबा की जो डेथ हुई वो गुमनामी बाबा कोई और नहीं बल्कि Netaji Subhash Chandra Bose ही थे। अब आप कौन सी थ्योरी को सही मानते हैं, आप किस चीज़ को सही मानते हैं? मेरा पर्सनल ये ओपिनियन है, मैं मानता हूँ कि जो मैंने स्टडी किया है, जितना मैंने जाना है, उनके घर भी मेरा जाना हुआ था Netaji Subhash Chandra Bose के, और उसके अलावा ख़ास तौर पर मैंने जो दो नाम आपके बीच लिए, अनुज धर और चंद्रचूर घोष, इन्होंने जिस हिसाब से इसमें रिसर्च की है, जो फैक्ट्स दुनिया के सामने लाए हैं, ये कहीं ना कहीं प्रश्न चिन्ह खड़े करता है उस प्लेन क्रैश थ्योरी पर। और उसके बाद साइबेरिया वाली थ्योरी भी है, लेकिन ज़्यादातर सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस जो मिले उसके मुताबिक 1985 तक Netaji Subhash Chandra Bose जिंदा थे, देश की पॉलिटिक्स को देख रहे थे, और गुमनामी बाबा के नाम से ही गुमनाम होकर हमारे बीच से चले गए। वो Netaji Subhash Chandra Bose जिनका एक बहुत बड़ा रोल है, हर एक के रोल को जो है मापा नहीं जा सकता। लाखों लोगों ने अपनी शहादत दी है, बलिदान दिया है। हालांकि एक पॉलिटिकल पार्टी कहती है कि हमारे ही लोगों ने आज़ादी दिलाई है, ऐसा नहीं है। हर एक बलिदानी का कतरा कतरा जो है उसमें शामिल है। तो यहाँ पर Netaji Subhash Chandra Bose, उनके death mystery भी जो है वो सामने आनी चाहिए। आखिरकार उसमें क्या था वो दुनिया के सामने आना चाहिए। अब आपकी क्या राय है, आप क्या मानते हैं, आप किस चीज़ को सही मानते हैं, आप हमें बता सकते हैं। धन्यवाद।